दोस्तों, Indian renewable energy development agency limited यानी ireda की बात करें तो यहाँ पे बहुत सारी गुड न्यूज निकल के आ रही है, जिनको हम एक एक करके डिस्कस करने वाले। ireda के क्वार्टर वन के रिजल्ट की डेट भी आ चुकी है और यहाँ पे मैनेजमेंट ने कुछ बड़े बयान भी दिए। ireda जिसने एक ऑल टाइम हाई ऑलरेडी फिर से अब नया बना दिया है, क्या आने वाले समय इससे भी शानदार रिटर्न दे सकता है? सरकार ने अब देख सकते हो कि ग्रीन एनर्जी सेक्टर के लिए बहुत सारी अनाउंसमेंट शुरू कर दी है और बजट में भी कुछ बड़े प्रावधान रखे जा सकते हैं। ऐसे में क्या ireda इस लेवल से बहुत ज़बरदस्त रिटर्न देने को तैयार है? आने वाले समय क्या संभावना बनेगी, रिजल्ट कैसे रह सकता है, इन सारी बातों को जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से ज़रूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले बाज़ार की बात कर ले तो इस समय आज डेढ़ बजे के आसपास का टाइम है। B S E Sensex seventy nine thousand seven hundred seventy four के स्तर पर, जहाँ पे two hundred seventy five point की गिरावट है, यानी point three four percent down है बी एस ई सेंसेक्स। जहाँ पे आज गिरावट के साथ बाजार ने शुरुआत की थी वहीं पर अभी दिख रहा है बिल्कुल आज बाजार में दबाव देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस में काफ़ी बड़ी गिरावट है, 23,586 के स्तर पे 293 पॉइंट की गिरावट है, यानी 1.23% गिरा है निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस। और इसी वजह से ireda देखें तो थोड़ा सा आपको निचले लेवल पे दिखाई देगा, वरना आज स्टॉक के अंदर काफ़ी अच्छी खरीदारी हुई है, स्टॉक को बहुत ऊपर लेके जा सकता है, लेकिन बाजार साथ नहीं दे रहा है। निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस में देख सकते हो काफ़ी बड़ी गिरावट है, उसके बावजूद भी स्टॉक का ग्रीन होना इस बात का सबूत है कि यहाँ पे अच्छी तेज़ी दिख रही है, लोगों की खरीदारी बन रही है। तो यहाँ पे देखें स्टॉक की शुरुआत बिल्कुल फ्लैट हुई 220 पर जो क्लोजिंग थी कल की। यहाँ पे देख लो कि जो हाई बना वो 226 का है, अच्छी खासी दौड़ लगाने की कोशिश की, लेकिन देख सकते हो बाजार ने साथ नहीं दिया, इस वजह से 219 का लो बनाया। इस समय 222 के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा है, जहाँ पे 0.87% की यानी लगभग 1% के आसपास की तेजी है। तो गिरते बाजार में भी 1% की तेजी काफ़ी मायने रखती है। अब आप ये देख ही सकते हो स्टॉक लगातार दौड़ा है, ये आप समझ सकते हो कि 20 तारीख को जो स्टॉक 177 के आसपास था वो स्टॉक आप देख सकते हो 4 तारीख को यानी कल 228 का इसने एक ऑल टाइम हाई बना दिया। बत्तीस रुपये के आसपास जो आईपीओ आया था वो स्टॉक देख सकते हो कि साल भर से भी कम पीरियड में 228 तक पहुंच गया। लेकिन कल ही प्रॉफिट बुकिंग आ गई, दो एक फ्रेश हाई बनाने के बाद 220 का इसका क्लोजिंग प्राइस था और वो भी गिरावट के साथ में उसमें कुछ प्रॉफिट बुकिंग आई जम के। लेकिन आप देख सकते हो कि वहाँ उसके बाद में स्टॉक ने फिर अच्छा खासा आज बाउंस बैक दिया है। आज गिरते बाजार में भी इस समय ग्रीन में ट्रेड करा है स्टॉक, ये बात सबूत है कि स्टॉक यहाँ से अभी भी रुकने को तैयार नहीं है। अब यहाँ पे देख सकते हो ireda के चेयरमैन प्रदीप कुमार दास ने अनाउंस किया है कि उन्होंने सरकार से रिक्वेस्ट की है कि उनको देख सकते हो कि एफपीओ लाने की रजामंदी दी जाए। और इसके पीछे वजह है कि बहुत सारे प्रोजेक्ट ग्रीन एनर्जी के शुरू होने जा रहे हैं जिसके लिए फंड की ज़रूरत है। तो कम से कम चार हज़ार से लेकर पाँच हज़ार करोड़ तक की फंड रेजिंग वो करना चाहते हैं एफपीओ के माध्यम से, यानी फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर लाना चाहते हैं और सरकार से इसकी मंजूरी का भी इंतज़ार है। तो जल्दी यहाँ पे मंजूरी मिल सकती है और फिर एक अच्छी तेज़ी की संभावना बिल्कुल बन सकती है। इसके अलावा जो बड़ी गुड न्यूज़ निकल के आ रही है, ireda ने ओडिशा गवर्नमेंट के साथ में एक कोलेब्रेशन किया है renewable energy फाइनेंसिंग के लिए। तो ये जो एमओयू साइन हुआ है, देखते हो प्रदीप कुमार दास जो चेयरमैन है ireda के, और सामने अगर आप देखें तो ओडिशा के चीफ मिनिस्टर है मोहन चरण मांझी, उनके बीच में ये एमओयू साइन हुआ है। तो उड़ीसा सरकार बहुत सारे renewable energy के प्रोजेक्ट शुरू करने जा रही है, जिसमें आप देखो कि hydro project, floating solar project, green hydrogen technology, इसके ऊपर सरकार काफ़ी बड़े प्रोजेक्ट लाने जा रही है और इसके लिए फाइनेंस प्रोवाइड करेगी ireda. तो उड़ीसा के अंदर देखें तो अभी नई सरकार का गठन हुआ है और उसके बाद में उन्होंने बड़ा फैसला किया कि राज्य के अंदर ग्रीन एनर्जी को तेज़ी से बढ़ाया जाए और इसके लिए इन्होंने शुरुआत कर दी है ireda के साथ में। अब ये फाइनेंसिंग इनका जो सपोर्ट मिल रहा है, जिसके माध्यम से बहुत सारे ग्रीन एनर्जी के प्रोजेक्ट अब शुरू किए जाएंगे स्टेट के अंदर। दूसरी तरफ देखें तो ireda ने अपने क्वार्टर वन के लिए रिजल्ट की डेट का ऐलान कर दिया है। तो यहाँ पे देख सकते हो ireda जो नवरत्न कंपनी बन चुकी है, इससे पहले जब इसका आईपीओ आया उस समय ये मिनी रत्न थी, अब नवरत्न बन चुकी है और आने वाले 2030 तक कंपनी महारत्न भी बन जाएगी। फिलहाल ये एक नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कैटेगरी के तहत आने वाली कंपनी है जो ग्रीन एनर्जी सेक्टर को फाइनेंस प्रोवाइड करती है। तो कंपनी ने यहाँ पे एक्सचेंज को जानकारी दी, उसके साथ कंपनी 12 जुलाई को अपना क्वार्टर वन का रिजल्ट डिक्लेयर करने जा रही है। और यहाँ पे देख सकते हो कि इसके लिए आप 12 जुलाई के बाद अगर आप देखें तो कंपनी का जो क्वार्टर वन की तैयारी हो चुकी है, इसके लिए ट्रेडिंग विंडो को क्लोज किया गया है और ये 1 जुलाई से ही ट्रेडिंग विंडो क्लोज हो चुकी है। तो 12 जुलाई को रिजल्ट आएगा, उसके 48 घंटे के बाद इनसाइडर ट्रेडिंग के लिए ट्रेडिंग विंडो खुलेगी। तो वो देख सकते हो कि 14 जुलाई से इनसाइडर ट्रेडिंग के लिए ट्रेडिंग विंडो खुल जाएगी। तब यहाँ पे कंपनी से संबंधित लोग हैं, जो चाहे एम्प्लॉयज हो या बोर्ड के मेंबर हो, सबके लिए ट्रेडिंग विंडो खुल जाएगी और वो ट्रेडिंग कर पाएगा। तब तक के लिए ट्रेडिंग विंडो अभी फ़िलहाल क्लोज है सेबी के रूल्स के तहत। सबसे जो बड़ी बात है कि क्या इस बार कंपनी अच्छा खासा dividend दे सकती है। संभावना है कि इस बार भी कंपनी dividend, कंपनी ने पिछला जो रिजल्ट था वो काफ़ी ज़बरदस्त बताया था और इस बार क्वार्टर वन में हो सकता है कि कंपनी की तरफ से dividend का ऐलान भी किया जाए। तो कुल मिला के रिजल्ट का इंतज़ार करना होगा। काफ़ी शानदार तरीके से यहाँ पे कंपनी का प्रदर्शन जारी रहा है। पिछले कुछ रिजल्ट देखे हमने काफ़ी बेहतर रहे। आशा है कि इस बार भी रिजल्ट काफ़ी ज़बरदस्त रह सकता है। आप पिछले 2-3 सालों के रिजल्ट से आप समझ पाएंगे किस तरह से कंपनी का रेवेन्यू प्रॉफिट लगातार बढ़ रहा है। 2021 में रेवेन्यू 2.66 थाउजेंड करोड़ के आसपास था और प्रॉफिट 0.35 थाउजेंड करोड़ का हुआ था। 2022 में रेवेन्यू बढ़ के 2.87 थाउजेंड करोड़ तक पहुंच गया और प्रॉफिट बढ़ते हुए 0.63 थाउजेंड करोड़ तक पहुंच गया। 2023 की बात करें तो रेवेन्यू बढ़ के 3.48 थाउजेंड करोड़ तक पहुंच गया और प्रॉफिट 0.86 थाउजेंड करोड़ तक पहुंच गया।
2024 की बात करें रिवेन्यू 4.97 थाउजेंड करोड़ तक पहुंच गया, यानी 2021 के मुकाबले अगर देखें तो लगभग आपको डबल होता हुआ दिखाई देगा रिवेन्यू। ज़बरदस्त वृद्धि हुई है और सामने प्रॉफिट में भी बहुत भारी उछाल देखने को मिला। 2024 में 1.25 थाउजेंड करोड़ का प्रॉफिट हुआ, जो कि 2021 में मात्र 0.35 थाउजेंड करोड़ के आसपास ही प्रॉफिट था। यानी प्रॉफिट और रिवेन्यू बहुत ज़बरदस्त बढ़े और लगातार हर साल प्रॉफिट रिवेन्यू बढ़ रहे। कंपनी का बिजनेस वाकई में शानदार है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने इस स्टॉक के अंदर खरीदारी की सलाह दी है। उन्होंने इसका 12 महीने के लिए जो टारगेट रखा है 250 का, स्टॉक ऑलरेडी 228 तक पहुंच चुका है। ऐसे में लग रहा है कि 12 महीने इंतजार नहीं करना होगा, आने वाले एक या दो दिन तीन दिन में ही ये 250 को टारगेट टच कर सकता है। और ऐसा अगर नहीं हुआ तो फिर आने वाले कम से कम 2-3 महीनों में तो ये 250 को आराम से टच कर जाएगा, ऐसी पूरी संभावना बन रही है। क्योंकि स्टॉक इस समय बहुत मजबूत दिख रहा है, तेज़ी से आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अब सरकार ने एक हर घर मुफ्त बिजली योजना के भी अनाउंसमेंट की है बजट के पहले ही, और उसमें देखें तो सोलर लाइट लगाई जाएगी, सोलर प्रोजेक्ट लगाए जाएंगे लोगों के घरों पे और छत पे, उसमें बहुत सारा निवेश होने वाला है और ऐसे में ireda के लिए बहुत सारी संभावना है। इसके अलावा सरकार ने 1 गीगावाट के ऑफशोर विंड प्रोजेक्ट की भी ऐलान कर दिया है तमिलनाडु और गुजरात में, उसके लिए भी काफ़ी बड़ा निवेश होगा। और ऐसे में अगर आप देखें तो ireda कमाल कर सकता है और ये स्टॉक आने वाले समय ज़बरदस्त रिटर्न दे सकता है। इसमें सबसे जो बड़ी बात है कि लोगों को लग रहा है कि स्टॉक बहुत महंगा हो गया है, क्योंकि सरकार ने आईपीओ सिर्फ बत्तीस रुपये की प्राइस में दिया था और पचास रुपये में इसकी लिस्टिंग हुई थी, तो उस हिसाब से लग रहा है कि स्टॉक बहुत ज़्यादा दौड़ चुका, अब दौड़ेगा नहीं, लेकिन ऐसा होता नहीं है। कंपनी के बिजनेस के ऊपर उसका कारोबार सब दारोमदार रहता है और उसी हिसाब से शेयर की प्राइस बढ़ती है। तो जिस तरह से कंपनी मिनी रत्न से नवरत्न बन चुकी है और महारत्न बनने की कगार पे है, तो प्राइस डेफिनेटली बढ़ेगी और 4 डिजिट में भी स्टॉक जा सकता है निकट भविष्य में। इन्वेस्टमेंट करना चाहिए लॉन्ग टर्म का नजरिया लेके। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर वाले ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.